दोस्तों सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले के बाद बहुत दिनों पहले देखी एक फिल्म का एक सीन यादा रहा है, फिल्म का नाम तो अभी नहीं आ रहा है, लेकिन सीनल आकों के सामने कुछ नाच रहा है। हीरो गुंदा की भूमिका में होता है और जेल में दूसरे कैदी हीरो की जम कर कुटाई कर देते हैं उस फिल्म में काइदे से हीरो को शंसार होना चाहिए था या पीटने वालों का विरोध करना चाहिए था अपनी तरफ से बाकी कैदियों को दो-चार हाथ जमाना चाहिए था लेकिन हीरो करता क्या है बहुत ध्यान देने वाली बात है पीटने वाले कैदियों को एंक्यू बोलता है कहता है कि तुम लोगों ने इतनी तबियत से धुनाई किया है कि मेरे बदन का जो दर्द है वो दूर हो गया है फिल्म के इस सीन और समवाद के मर्म को समझने के लिए मानिय सुप्रीम कोट के फैसले पर गौर जरूर फरमाईएगा फैसला बीजेपी राज के कुख्याद बुल्डोजर शासन से जुड़ा हुआ है सुप्रीम कोट ने बुल्डोजर विवस्ता को पूरी तरह से गैर कानूनी और असमवादानिक बताते हुए अपने फैसले में कहा कि कानूनी प्रक्रिया के बिना बुल्डोजर चलाना असमवादानिक है किसी का घर तोड़ना कानून का उलंगन है किसी मामले पर आरोपी होने या दोशी ठहराय जाने पर भी घर तोड़ना सही नहीं है सिर्फ आरोपी होने पर किसी के घर को गिराया नहीं जा सकता है अधिकारी अदालत की तरह काम नहीं कर सकते और प्रशासन जज नहीं बन सकता सुप्रीम कोर्ट के आदेश के इन अलफाजों से अब आप समझ गए होंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने तबियत से भारतिय जनता पार्टी के बुल्डोजर प्रधानों को बहुत होया है काईदे से उनको भी पीटने वाले हीरो की तरह शर्मशार होना चाहिए था या अपने जो है विरोध वो जताना चाहिए लेकिन उन्होंने भी उसी हीरो की तरह सुप्रीम कोर्ट को थैंक्यू कहा है सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर योगी सरकार की प्रत्गिया देखिए इस फैसले से अपराधियों के मन में कानून का भै होगा कानून के राजवाले अपने देश में बुल्डोजर शाशन की शुरुवात करने वाली योगी सरकार की इस तरह की प्रत्विया के बार आप एक बार फिर से सुप्रीम कोट से जो फैसले उसको देखेगा और खुद त और बता दूँ योगी सरकार ने यह भी कहा है कि सुप्रीम कोट का फैसला केवल दिल्ली के संदर्ब में दिया गया है उत्तर प्रदेश का उससे खुझ भी लेना देना नहीं है जबकि सचाई और हकीकत यह है कि सुप्रीम कोट ने फैसला पूरे देश के संदर्ब में दि और उत्तर प्रदेश देश के अंदर ही है नमस्कार